Yeh rishta kya kehlata hai छोड़ने के बाद शिवांगी हुई इमोशनल। शेयर किया एक हार्टफेल्ट नोट। कहा, ऐसा लग रहा था कि मेरी विदाई हो रही है। shivangi joshi यानी आप सबकी प्यारी नायरा ने yeh rishta kya kehlata hai को हमेशा हमेशा के लिए अलविदा कह दिया है। शिवांगी शो से साढ़े पाँच साल तक जुड़ी रही। अक्टूबर पच्चीस को शिवांगी ने अपनी शूटिंग खत्म की। शिवांगी ने शो में नायरा और सीरत दोनों का ही किरदार निभाया और इन दोनों किरदारों को दर्शकों का काफी प्यार मिला। वेल, इस शो को छोड़ना शिवांगी के लिए भी आसान नहीं था। वहीं कुछ घंटों पहले शिवांगी ने अपने इंस्टाग्राम पर एक Emotional Note लिखा है। शिवांगी ने लिखा, ये पहली बार है जब मैं मेरी एग्जैक्ट फीलिंग्स को लिख रही हूँ। मेरे आंसू बह रहे हैं और मैं चाह कर भी इन्हें रोक नहीं पा रही। ऐसा वक्त लाइफ में आता है जब आप नए लोग से मिलते हो और वो हमेशा के लिए आपके दिल में जगह बना लेते हैं। वो वक्त मेरे लिए था जब दो हज़ार सोलह को मैंने yeh rishta kya kehlata hai ज्वाइन किया। मुझे नहीं पता था कि ये सेट मेरा दूसरा घर बन जाएगा। करीब छह साल तक इस शो से जुड़े रहने के बाद यही कहना चाहूँगी कि ये रिश्ता बहुत कुछ कहलाता है। ये सिर्फ शो नहीं, मेरी ज़िंदगी मेरा घर था। मैं यहाँ हंसी हूँ, रोई हूँ, नाची हूँ, बच्चों के साथ खेला है। मुझे सिली एक्सप्रेशंस देने की वजह से डांट भी पड़ी है और अच्छा शॉट देने के लिए पूरी टीम से अप्लॉज भी मिला है। दो दिन पहले जब मैं सेट छोड़ रही थी, ऐसा लग रहा था कि मेरी विदाई हो रही है। सब मुझे बाय कहने के लिए आए और रो भी रहे थे। बाहर वालों के लिए ये किसी विदाई सीन से कम नहीं था। Thank you Rajan sir, ये अपॉर्चुनिटी देने के लिए और मुझ पर भरोसा करने के लिए। Thank you Mohsin, इतने अच्छे को स्टार होने के लिए। कायरा हमेशा हमारे लिए स्पेशल रहेगा। अब बिग हग हमारे शो के वेल विशर्स के लिए जिन्होंने नायरा, सीरत और कायरा को इतना प्यार और सम्मान दिया। मेरी जर्नी आप लोगों के बिना इनकम्प्लीट होती। वेल, आप कितना मिस करेंगे शिवांगी को इस शो में, बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। And also do like, follow and subscribe to Telly Masala on Facebook, Instagram and YouTube.